नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल Universal Agrotech में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे लिक्विड डीएपी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, लिक्विड डीएपी के अंदर क्या पाया जाता है, साथ ही में इसका इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या होना चाहिए, इसका फसल में क्या क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं, इसके बारे में संपूर्ण रूप से डिटेल के साथ आज के वीडियो में बात करेंगे। और साथ ही में बात करेंगे कि किस किस फसल में हम इस डीएपी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों नैनो डीएपी की बात करें तो इसके अंदर आठ परसेंट नाइट्रोजन, साथ ही में सोलह परसेंट फास्फोरस की मात्रा होती है। इसका इस्तेमाल करने से फसल में तत्काल आवश्यकता के अनुसार नाइट्रोजन एवं फास्फोरस की कमी को पूरा करने में कारगर साबित होता है। दोस्तों साथ ही में नैनो डीएपी की इस्तेमाल की बात करें तो बीज उपचार करने हेतु एवं पत्ते पर छिड़काव करने के माध्यम से इस दो तरीके से हम नैनो डीएपी का इस्तेमाल फसल के अंदर कर सकते हैं। तो दोस्तों लिक्विड डीएपी की इस्तेमाल की मुख्य रूप से बात करें तो अनाज, सब्जियां, फल, फूल, दालें, अन्य सभी प्रकार की जो फसलें होती है इसके अंदर हम छिड़काव के माध्यम से नैनो डीएपी का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों नैनो डीएपी का इस्तेमाल करते वक्त बीज उपचार के लिए तीन से पाँच एम एल प्रति केजी बीज के हिसाब से आप नैनो डीएपी का इस्तेमाल कर सकते हैं। वही दोस्तों फसल में स्प्रे की बात करें तो फसल में स्प्रे के लिए नैनो डीएपी का इस्तेमाल दो से चार एम एल प्रति लीटर के हिसाब से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। वही दोस्तों नैनो डीएपी की प्राइस की बात करें तो छह सौ रुपये में प्रति ढाई सौ एम एल की बोतल हमें नैनो डीएपी के रूप में मिल जाती है। दोस्तों इसके फायदे की बात करें तो नैनो डीएपी उपयोग से फसल में अच्छी खासी पैदावार देने में कारगर साबित होता है। वही दोस्तों फसल में इसका स्प्रे करने से क्लोरोफिल की मात्रा बढ़ाकर प्रकाश संश्लेषण क्रिया बेहतर होती है। वही दोस्तों लिक्विड नैनो डीएपी की बात करें तो पर्यावरणीय हिसाब से इसका इस्तेमाल करना अनुकूल होता है। साथ ही में इसकी स्टोर एवं ट्रांसपोर्ट का खर्चा जो होता है वो सबसे कम आता है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही में बेल आइकॉन को हिट करना ना भूलें।